वेल्कम बेग नाजरीन अरवा हमारे साथ था है उजार असन्कान आईए बात करते हैं से दुवारा अच्छा आगे बढ़ते हैं हमारा जो मिमिक्री वाला सेशन है जिस्पे चलते हैं तो वो हमारी बात ही हो रही थी कि जहां पर आप सुनील से थी तो आप मतलब आप प्यास करते हैं यह जादा तर लोगों को यह पता लेकिन मुझे फिर्दोस जमाल साब की मिमिक्री का बड़ा मजा था जब आप सुनाएंगे आज आप और फिर उसके बाद आप जिसका सुनील सेटी है उसके बाद मार्शाल आप तो एक लंबी एक लिस्ते आपके पास लेकिन यह जूरू आपने सुनाने तो बिसमिला करें सर पहले मैं अपने अस्तादों से शुरू करूंगा फिर्दोर जमाल साब से आप इंटर्वियू करें अचा फिर्दोर जमाल साब यह बताईए कि आपको घुसा किन बातों पर आता है आप इस बात पच्छे कि आप शी ए यह यार घुसा आने की बहुत सी मलमाच है समझ गें आप उसमें ही होता है कि अगर आप देखे सेट पे जाते हैं तो अगर कोई जूडियर आटिस्ट आपके सामने काम कर रहा है तो अगर वो लाइट सही नहीं लेगा आपना धायराउक सही नहीं पूलेगा तो यह ज़िए भुसत वाता है ना यार अचा मुझे जरा फिर दोस साब आप जरा घुस्शया करके दिखाएं मुझे मैं इसे कैसे घुस्या करू है तुम अजीब बाच करते हुए यारा आपी अद्रों की यार मैं टेमरा ऐखार के मारू हुए जो मैं जो जो पिर्दोल साब को आम तर तुम मिलेवे हैं उनको बड़ी ची तरीके से पता है कि ये खुद पिर्दोल साब सुनेंगे तो भी हरान जेंगे कि अच्छा अब आजए ये तुरा स्वेल भाई की तरह दो जी जी करिए बाद आज बाद आज गल तेयर्टर इतना अच्छा नहीं हो रहा तो मतलब कैसे ठीक हो गई इस बात यह आ यहां ला जी आपिद साफ बात यहां कि थेटर के स्पैलिंग जब तक थीक नहीं रहां तो अवार यज़ious आ कि अब तरक आप जूड़म करने वाले लोग को gracious थेटर काम करने वा तो इसी से आज़ा तो कि वे उत हैं था हुझाआ अपना मुल्क है कि उनो नहीं कह सकते क्योंके उपलवाना था शेर था साना मुल्क है हाहाहा बहुत आला, बहुत आला अचा अब आगे चलते हैं, तो आगे सुनिल सिटी साँभ है तो सुनिल सिटी साभ के यो डायलोग्स जो आपके मुशुर हैं वो ज़र तरह सुना रहे हैं एए अच्यले तम किसी ओर के हो जाओ यह होने सकता तो मैं मुझसे कोई हो ले जाए, यह मैं होने नहीं दोंगा दिलवाले तो बहुत देखें, लेकिन जो प्यार में पागल हो जाएं और इससे दिलवाले को आज पहली बार देगा आबे, तुम बहुत अच्छे अक्टर हो, तुम्हार इस चंदा तारे में मुझे चांस नहीं बिला, यह लाइदा बात है, वो तो आमिर की वज़ा से नहीं मिला अच्छा चंदा तारे के सीजन टू में बड़ी कोशिच की और मैं बार-बार कहता रहा हूं और आमिर भाई ने भी कोशिच की और फिर नारे लेकिन आप आनी पा रहे थे वहां से, कैनिडा से नहीं वो ऐसा हुआ कि आमिर मुझे यह का था कि हम आपको वाटसाप वीडियो पर लेंगे ना वो फिर मेरे से भी यह बात हुई थी कि फिर हम इस रहा करेंगे कि वाटसाप पे उनका एक अधा सीन जो है ना हर एपिसोड में डालिया करेंगे मैं तो ready हूँ सर मैं तो ready हूँ अब जब वो लेंगे तो हम देंगे ना इंचाला अथा अगला हमारा है एक चोटा सा rapid fire है यह जो मैं देखने वालों को भी कहूँआ के वो इसको serious ना लें यह फनी होता है हम इन सब की इज़त करते हैं अप्छा इसके पहले अपने audience को जो म अजिमान कमर साब दिलकुलू आए मैं पूरा उनका स्टाइल आव इंटर्व्यू कीजिए मेरा जिसम मेरी मर्जी वली बात थीजिए ठीक है अचा खलील साब ये बताईए कि ये जो चंद खवाति मेरा जिसम मेरी मर्जी वाला स्लोगन लेके चल पड़ी हैं आपको किदर जाता हुए आ हिएँ मामला कि खалог अधि मेरी बात सुनो कि बस्राइब मेरा जिसम मेरी मर्जी नहीं बहुता नरी गारी मेरी बरजी होता मेरी बी वी आप बात खालुते हैं आप अंग्रेजी भी बोलते हैं बीच में तो आज बोली नहीं रहे हैं आप मैं बोलूगा बाब लाइचिए वाद भूल यासर यासर थ्री बैक्स भूल आपने मेरा ड्रामा देखा है मेरे पास तुम हो जी मैं नहीं देख सका हैं सॉरी आपको पता सा ये सैनमे में चला हाँ लास्ट एपिसोड मैं आपको बता रहा हूं मेरा अगला ड्रामा जाज में चलेगा अरे बड़ा इंड़ा आइडिया आपने निकाला बहुत आपको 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 मुझे मार पटवाएंगे सब को अच्छे ही लगेगा यार मतलब जिसकी नकल उतारी जाती है तो इसकी नकल उतारी जाती है यार.. बच्चे, सारी मख्खे हैं अधर अधर हदर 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 ह यार वह बड़े ही दिवच्छब आदमी है बड़ा मदा था है उनके साथ जो सीन हो उनकी एक्टिंग आपको सुनातो हूँ थोड़ा ओगर परना पड़ेगा और कोई आपको मारे ना मारे वो जफर मारेगा पुझे जफर मारेगा मुझे वो वो मेशा ऐसे करते हैं जफर साब का एक्सप्रेशन दे है आपकी तुम्हें तलाशी लूँगा हाँ जी आपके लिए तोफ़ा है कि उन्होंने आपको यह बता दिया कि अमिर साब किस तरह डिरेक्शन देते हैं वो जब कहते हैं मख्या मख्या है अधर हो जो तो चोटे बचों को मख्या के रहे होत बहुत आला बड़ी जबर्दस अबसर्वेशन आपकी तो यकीना आप मेरी भी कुछ नकल आपने सूची होगी जी बिलकुल मैं आपको बख्षूंगा पहले मैं पहले मैं आपको मिस्वा की नकल हमारी जो आर्टेस्ट हैं सबा सबा जो उसमें सबा के करेक्टर कर रही है क्वां य disagreements करक्ठो कर रही है है कोई दसरी आला तुसी ठीट होगा अच्छा आःता आ कि अच्वा है अगरे में सबाध नहीं और राइटर होना ता एक ही लाइन लिगें और फंचल खैरें अज क oneself करने आपने ही नहीं होगा आप से रहने ही भी करतें वह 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 लेकिन वह बड़ी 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 क्लासी और बड़ी उनकी लुक मार्शाला जी, यह मैं मजाग कर रहा हूँ, I still respect her और मैं बारी बारी आपको चंदा तारे के करेक्टर के आवागे सुनाता हूं ताके बच्छे खुश हो सगे, हमारी आपा यानि जो बुवा हैं, बुवा हैं, आपा हम जने कहते हैं, she's a very nice woman और मार्शाला हमारी बहन हैं बड़ी, वो ऐसे गुलती है रहा है जन्डा, मैंने तो डूद बना दिया था, आप पील चंजा, हर वगत ही अस्ती रहती है, फता नहीं रोज तरहा देंदे सा यहां है और आपर देंगे आशीया जिए रोज तरहा मिलती है उन्हां हुष्दों करा रहा नही वे最 रहा नहीं वे खड़ारा मैंज अगे आपकी एपीसोड देखिए जिन अणर्जम बाबा बेमार होई रागर अगर यह जिन अए बेमारी ने से जिनना अणर्जम बाबा ने आख सिकतो मैं अंदा भांते चितर सुगा अंदा हुआ है है अवह राफ और उसा है ईक होआए को उस में का नाम नहीं खुण गार किर दो कि आप हैं कि अमसी है कि तमने अच्छ के तूमugen खाई किसिने करो कि का वारे दादाबू बने थे बच्चों के उनका क्या नाम था? बड़े अच्छी अर्टिस्त है नाम मेरे जिन से स्किप हो गया बस तिर बहुत ही अच्छी अर्टिस्त है बाते कही और निकर रही है भाईजान नामे नहीं यार सच में मुझे पता एकदम से फ्लैंड नहीं था ना कुछ उनके बारे में कि बात होगी इसलिए बारल वो मैं नाम उनका दे दूंगा नीचे आप करेंगा वो ऐसे बात करते है अच्छा वो दादाबू ऐसे है स्टोरी है जी वो गाउं से आया है लेकिन पहने उन्होंने जी ब्रैंड कपडे पहने होगा है पड़े लिखे लिखे दादाबू कोई खेतों आप ना गन्ने लाकिया है ना कोई मुकईद आटा लाकिया है और दादाबू आगए दादाबू ऐसे बोलते है अब यह दोवारा बहुत ज्यादा पेड ने कर रहा है अजया नहीं होता अच्छा पूरे ड्रामे एक चसानू ना प्यार नहीं अपनी बहुआ नहीं प्यार देने तरहाओ पेटाओ और देक्डर नहीं है मैं आपेड़ा पूरागों कारपे जो बहुत ज्यादा कम खराब हो रहे अब आगए जी नाजरीन अब मैं आपन बाई का इंटर्वीव करूंगा एक रहगी एक रहगी हमारी सुहेरा हां सुहेरा रहगी अब मेरे को दुबटा नहीं हिगा जो पिन नाल पड़ा ही पका हुंदा हुदा हुदा मैं लबन हुदा दुबटा जलजला आगया एक दिन टाइटानिक तो मेरे नाल गई जलजला आगया टाइटानिक दूब रहा है सारे दूबटा नहीं हुदा रहा हुदा नहीं हुदा वो एक ऐसी आर्टिस्त है यू नहीं रखता जैसे वो आप लिबर्टी में या कहीं भी आप दुबई में जाते हैं तो वो बटन दबाओ तो वो बोलने लग जाती है फिर वो बटन दबाओ बंदो जाती है अब यह देखें सोवेरा मैंने तो ऐसे कहा था अब आप ही नहीं किया तुम नहीं क्या करो प्राओं फिर बुंदा हुए मुझे इसमें से बहुत कुछ काटना पड़ेगा नहीं सर कुछ ना काटे मेरे लिए सारे मैं पियार करता हूं आप सबसे में मजाँ कर रहा हूं आप बात मैं शुरूई यहां से मैंने की कि इनसे बहुत इंप्यार करते हैं और बड़ी इज़त करते हैं सब की जी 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 इब आपका स्टाइलिक एक्टिंग दो डिरामा चर रहे हैं ज़िए पेले दिन चदो अच्छा मैं आपसे अपे अपना फर्स एक्स्पीरियंस शेयर करता हूं जब फर्स सीन हमारा आपस ने था हम जैसे ही आप सेट पे आये मैंने को जबर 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 जब सीन स्टार्ट हुआ अब मैं बड़ा बाई बनाओ तो अब आज इची बड़ा फरादू लगे मैंनो मैं टेंसरी चागिया बैट्या मैं करें तूंच बोला आप अब आपका बोले का स्टाइल का है अब उभवार जबर ने बाई और जबर मोती जी मोती जी जी कहा रिया मैं करें कि काया रे तो आपको कर तेमा आप मैं तो त्वर गर जाकर आ कि भचल हां जामाहा है जो दोनों सब्सक्राइल हो वह किसे बोलते हैं मैं कैसे कूलता हूँ मैं आगे सबस्क्राइब है हाह रजवान तुम्ने ऐसा कर लिए था पर उचल आब इंगे लिए यह जाए और फो यह भी होगा था मैं बिल्र्ष बिल्लिच करो मैं का कास्टिंग गलत हो गी यह बाई अच्छा, आमेर मैंनों किया रहा है, एक संद, सीनिच मैं थोड़ी वाइस चेंगे, ने, ने, ये ये यंग माबब हैं, आप अवास को यंग रखें, आप अवास को यंग रखें, मैं कहते हैं, आपे तुम ही दसोना, ओ मेरा दादा बढ़ के उतने बोर रहे हैं, मिता अवास को ये यार, उसकी अवास बहुत भूद रहे हैं, मैं रहे हैं, मैं तो आप अच्छा लगा, आप में इस सारी बात बताईए, क्योंकि मुझे नहीं पता था कर आप जब एक्स कर रहे थे ना, खुदा की किसम मेरे अंदर से होश उड़े होए थे, मैं कह रहा हूँ, वो एक सीन हमारा था, जब वो पैकिंग हो रही है, तो वो कैनेडा वाला जो बांजा होता है, मारा जा रहा होता है, मैं आपको कहता हूँ, रजवान, वो आप सीन कर दाना ह dachte, कर थे ना जे ओरमना, पीलकर दाना, थे जला जाना ब Cocktail की साण वरे हैं, सारे हाना गोली मार देगे! आपके मेरे सीन के अना मुझे बादा मजा आता है और, मुझे बड़ा मजा आता है क्योंकि वो एक प्रेवंसी मिल जाती है ना तो क्योंकि हम वारा सेट पे भी एकठे ही हम बैठे रहते जाता है वालत साब बने से बच्चे आधे दादाबू वो लादा मीता बच्चन अभी खुशी कभी घंबड़ा आके बैठे तो किस तरह एक सीन में बोर रहे है जब वो गर से जा रहे है बच्चे कहरे है बच्चे करें दादाबू हम आपको मिस्करेंगे ते दादाबू ने अपनी पुशी कभी घंबड़ा ही है देखो बचा हर बंदी ने यहां से जाना है और रहा है ऐसा है बचा यह है बचा मैं अपने आप लिशारु खान समझे बाप्स अब नहीं जाएंगे बाप्स लाला ला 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 चंदातारे हुआ कम अगर पॉसिबल है थोड़ी देर रख आप अगर इल्लीगल नहीं है वहां पर जाहर है कि इल्लीगल यह मास्क उतार ना तो थोड़ी देर के लिए ताके मैं इसका बना लूँगा क्या कैते उसको थामने ताके व बच्चों को पता जल दे किसका इंड्यों जल में अच्छ यह जो आटिस्त हैं यह सारे मेरे बड़े प्यारे और बड़े इज़त की जगह पे हैं इसमें कोई अगर कुपरा लगे ता आम सुरी अच्छा आपने दोनों में से एक को चूल्स करना है और जवाब आपका दिल्चरस्पोना थी जरूरी नहीं कि और सही जवाब है इंश वासे चोधरी या कोई अच्छा राइटर उजहर अरे अच्छा सेयद नूर या यस चोपड़ा ओफकोर्स यस चोपड़ा ओचा मलकु या मिका मिका अच्छा अब आप ने इसकी रीजन भी उतानी है प्रिंडली हैमदिय आ क्रेटिव मinea है मलकऊ के साथ मैं अनके घुगाने सथे भाएट ते मिलती है जिसके साथ आप काया गर्रियोट हो मुझे आपका आपना फ्राइट है इसे आपके साथ मेरा एक पना इसे उत सथितलों ज्यादा पता है ता मेलता है राइट? तो वह उस सवाले से मैं एक बात पता है तो मैं अब आपका ज्यादा वक्त नहीं लूगा मुझे पता मैंने आपको कहीं रोका हुआ है इस काम के लिए और आज इस वीडियो के लिए तैंक यू सो मच अपना बहुत ख्याल रखें और इंचालात अल्ला ने चाहा त तो हमारी दुरूर मुलाकात भी होगी और इकटे काम भी करेंगे और आपको यह मैसिज देना चाहें मैं यह मैसिज देना चाहूँगा कि जो भी मैं दो मैसिज देना चाहूँगा एक मैसिज यह है कि जो भी इस फिल्म में आए सबसे पहले हमवर करके आए यूट्यूब पे इस वकट पी टीवी के और बॉली वूट की परानी फिल्मों की बर्मार पड़ी है आप सीख के आए और उसके बाद आप रिस्पेक्ट करें अपने सीनियर्स की तो तो से प्यार करें आप एक्टर हैं तो आपको खुद ही रहमत दे देगा एक मैसेज यह दूसरा मैसेज यह है चंदा तारे के बच्चों के लिए कि आप लोग स्टुडिस पे बहुत धान दे मुझे भी बहुत से फेस्बुक पे मैसेज आते हैं कि हम चंदा तारे में आना चाते हैं हम यह करना चाहते हैं देखें बच्चे पहले आप स्टुडिस करें कुछ इस काबल बने फिर उसके बाग यह तो सारी जिंदगी ही चलता रहता है एजूकेशन को पीछे रखके इस फील्ड बे मत आएं थैंक यू थैंक यू सो मच अपना बहुत ख्याल रखिएगा और नाजरीन अमीद है आपको यह पसंद आएगा आज का वीडियो और आप कॉमेंट कीजिएगा जरूर और लाइक कीजिएगा आप अपना यूट्यूब चैनल भी बताना चाहे दो बता सकते हैं मेरा यूट्यूब चैनल है आप और हम उस दैर और शहीन के साथ तो पहले उसको देखें पसंद ना आए तो ना सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आए तो कीजिएगा लाइक मैं लोगों की तरह नहीं कोँगा वो जिरा लोग केते हैं पहले वीडियो है ना चंगा नहीं पहले किजिए प्लीज सब्सक्राइब कीजिये नहीं ते मैंनो रोटी नहीं लबनी प्लीज लाइक कीजिए नहीं ते मेरी अम्मा मैंनो कारुं कर देगी ऐसा यह कुछ नहीं है लाइक जिजिए अगर पसंद आए तो थांक्यू बर्यमच इस्विके साथ इजादत दीजि Allah Hafiz Thank you very much